हम बात कर रहे हैं Tata Steel की। लास्ट ट्रेडिंग डे की बात करें तो हमको छोटी मोटी गिरावट के साथ स्टॉक ने क्लोजिंग दिखाई है। 142 के लेवल से स्टॉक ने रिजेक्शन लिया था और हम देख सकते हैं इससे पहले जहां सपोर्ट लेकर स्टॉक ने हमको बाउंस बैक दिखाया है दो दफ़ा, एक दफ़ा सपोर्ट लिया है, पहली दफ़ा तो 138 के टारगेट, सेकंड टाइम तक सपोर्ट लिया है तो 142 तक के टारगेट दिखाए और उसी लेवल से अगेन हमको बाउंस बैक होता हुआ नज़र आ रहा है। गिरावट के साथ अपने इस लो को ब्रेकडाउन नहीं कर पाया और यहीं से हमको इसमें रिकवरी देखने के लिए मिल रही है। Tata Steel में हमको अभी यह तेज़ी देखने के लिए मिल सकती है, रिकवरी आते हुए नज़र आ रही है, तो ऐसे कंडीशन में हमको और तेज़ी देखने के लिए मिल सकती है। स्टॉक ने जहां क्लोजिंग दी है वो इसका एक रेजिस्टेंस जोन है 134 का लेवल, लेकिन आने वाले दिन में स्टॉक इसको ब्रेकआउट करता हुआ नज़र आ सकता है। हमको 138 तक का जंप देखने के लिए मिल सकता है। हम देख सकते हैं 138 के लेवल से स्टॉक ने रिजेक्शन फेस किया हुआ है दो दफ़ा, तो वैसे कंडीशन में ये लेवल जो है एक रेजिस्टेंस का काम करने वाला है, सेकंड रेजिस्टेंस, लेकिन स्टॉक बाउंस बैक के साथ इसको भी ब्रेकआउट दे सकता है। 138 के ब्रेकआउट के बाद हमको इसमें 140 के टारगेट देखने के लिए मिलेंगे और 140 का लेवल ब्रेकआउट होने के भी इसमें चांस नज़र आ रहा है, क्योंकि स्टॉक में रिकवरी देखने के लिए मिल रही है, market भी बड़ी तेज़ी दिखा रहा है, तो वैसी कंडीशन में 140 का लेवल ब्रेकआउट होता हुआ नज़र आ सकता है। अगर 140 का लेवल ब्रेकआउट हो गया तो फिर Tata Steel में हमको बड़ी तेज़ी के साथ 160 से लेके 180 तक के भी टारगेट शॉर्ट टर्म में देखने के लिए मिल सकते हैं।
अगर आप DEMAT ACCOUNT ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।
वीडियो जो है एजुकेशन पर्पज़ के लिए, कोई बाय और सेल की सलाह नहीं है।